Hello friends, I am Dharmendra and आप देख रहे हैं चैनल UREXAM GOLI। आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी को पता होगा कि हमारे चैनल पर RPF ancillary tradesman के ट्रेड टेस्ट के ऊपर कंटिन्यू वीडियो अपलोड्स हो रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें वहाँ पर क्या कराया जा रहा है और आप लोगों को क्या क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, वहाँ पर कैसा क्या हो रहा है, इन सब चीज़ों का आप लोगों को भली भांति ज्ञान हो रहा होगा, नॉलेज मिल रहा होगा। इसके साथ साथ हम किसी किसी वीडियो में आपको लाइव इंटरव्यू भी दिखाते हैं, आपको दिखाते हैं लोगों के अनुभव जो वहाँ से ट्रेड टेस्ट देकर आए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों मैंने अपना भी अनुभव शेयर किया है। अब हम इस वीडियो में बात करेंगे वो गलतियाँ जो लोग कर देते हैं अनजाने में। जी हाँ फ्रेंड्स, यदि आप ट्रेड टेस्ट के लिए तैयार हैं, सब कुछ जानते हैं, उसके बावजूद भी यदि आप ए पाँच मिस्टेक कर देते हैं तो आपको वहाँ पर डिस्क्वालीफाइड कर दिया जाता है, वो भी दोस्तों अनजाने में। जैसा कि मेरे बहुत से मित्रों ने मेरे को बताया, सजेस्ट किया कि सर मेरी कोई मिस्टेक नहीं थी, लेकिन इन कारणवश हमको वहाँ से अलग होना पड़ा। और दोस्तों हाँ ये रियल है, वहाँ पर इन सब चीज़ों को देखा जाता है। तो डियर फ्रेंड्स, देखिए आखिर वो कौन-कौन सी मिस्टेक हैं जो आपसे अनजाने में हो सकती हैं। लेकिन इससे पहले डियर फ्रेंड्स, यदि आपने इस वीडियो के पार्ट वन और इसके पहले वाले पार्ट को नहीं देखा तो डियर फ्रेंड्स सेकंड पार्ट को तो आप उसको अवश्य देख लें, ताकि आपको किसी भी प्रकार की समस्या ना हो ट्रेड टेस्ट देने से पहले। जी हाँ फ्रेंड्स, एक वीडियो में आपको इंट्रो मिलेगा, मतलब कि वहाँ पर किन किन चीज़ों से होकर आपको गुजरना होगा और क्या क्या आपको वहाँ पर देखने को आएगा। Then इसके बाद आपको सेकंड पार्ट भी मिलेगा, जिसमें आपको बताया गया है कि आपको वहाँ पर क्या क्या मेन्यू मिल सकते हैं और आपसे वहाँ पर क्या क्या वर्क करवाया जा सकता है। यदि आप इन दोनों पार्ट को देखना चाहते हैं तो यहाँ पर कॉर्नर पे आई बटन में लिंक दी होगी, आप वहाँ पर जाकर डायरेक्ट क्लिक करें और उन पार्ट्स को देख सकते हैं। इसके साथ साथ मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इन चीज़ों की लिंक डाल दी है, आप उन दोनों वीडियो को भी भली भांति देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं आगे और करते हैं स्टार्ट। लेकिन इससे पहले डियर फ्रेंड्स, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको अभी सब्सक्राइब कर लें। एंड डियर फ्रेंड्स, आपको एक वीडियो के बाजू में बेल आइकन आ रहा होगा, घंटी का निशान, उसको दबा दें, प्रेस कर दें। इससे आने वाले समय में दोस्तों जो भी हम वीडियो डालेंगे वो मिलेगी आपको सबसे पहले। और हाँ जी दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आती है तो लाइक अवश्य करें एंड अधिक से अधिक शेयर करें ताकि आपके जैसे और भी मित्रों की हेल्प हो सके। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं आगे।
हाँ तो डियर फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं नेक्स्ट स्लाइड में। हमारी फर्स्ट और मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्या मिस्टेक हो जाती है लोगों से, अनुशासनहीनता। जी हाँ दोस्तों, आप कहेंगे अनुशासन, तो डियर फ्रेंड्स आपको बता दें आप लोगों को वहाँ पर अनुशासन में रहना है। क्योंकि अभी तक मेरे जितने फ्रेंड्स हैं जितनों ने मेरे को अभी कॉल करके बताया जिनका ट्रेड टेस्ट हो गया है और जिनका मैंने अनुभव शेयर आपको किया है, तो दोस्तों उन उन सभी में मेरे को सबसे ज़्यादा यही बात बोली गई कि बहुत से लोग एक मिस्टेक कर देते हैं, अनुशासनहीनता। अब आप बोलेंगे डियर फ्रेंड्स कि अनुशासनहीनता मतलब कैसे, क्या क्या मिस्टेक हो सकती है। तो दोस्तों आप लोगों को वहाँ पर जो बोला जाए आप सिर्फ वो करें, ना कि इससे कुछ एक्स्ट्रा करने की कोशिश करें। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बता दें बहुत से कैंडिडेट क्या मिस्टेक करते हैं, या तो वो कुछ ऐसी एक्टिविटी करते हैं जो कैमरे में कैद कर ली जाती है, देन उसके बाद वो डिसीजन लेकर आपको डिस्क्वालीफाइड कर देते हैं, या फिर उन्होंने बोला कि आपको एक चपाती या रोटी के लिए आटा उसननी है, सिर्फ एक लोई, और आपने इतना ज़्यादा एक्स्ट्रा उसन दिया, गूंथ दिया कि उसकी तीन चार रोटी बन जाएंगी। तो डियर फ्रेंड्स, एक मिस्टेक ये हो जाती है कि बोला कुछ और है और आप कर कुछ और रहे हैं। देन इसके बाद डियर फ्रेंड्स सेकंड मिस्टेक क्या होती है लोगों से कि वो अपने ब्रांच यानी साइड वाले पर्सन की कॉपी करने लगते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये भी अनुशासनहीनता का ही परिचय है कि आपके बाजू वाला दोस्त क्या कर रहा है, कैसे क्या कर रहा है, उसको देखने लगते हैं। वो ये नहीं समझता कि मेरी हर एक एक्टिविटी कैमरे में कैद हो रही है और वहाँ पर जो ऑफिसर्स I S, I P S, chairman बैठे हुए हैं वो सब देख रहे हैं। तो दोस्तों यह भी एक अनुशासनहीनता की ही परिचय है। देन थ्री, तीसरी मिस्टेक क्या होती है डियर फ्रेंड्स कि ऑफिसर्स की हर एक बात को ध्यान से ना सुनना। जी हाँ दोस्तों, बहुत, बहुत से स्टूडेंट्स का कहना है कि सर कुछ कुछ लोग या कुछ कुछ बच्चे क्या करते हैं, सर जब बोलते हैं उस बात को अच्छे से सुनते नहीं हैं और बाद में खड़े होकर फिर बोलते हैं सर आपने क्या बोला था, या फिर हाथ उठा के बोल रहे हैं सर मेरे को समझ में नहीं आया। तो डियर फ्रेंड्स, यह भी एक अनुशासनहीनता का वहाँ पर परिचय हो जाता है, यह भी वजह बन जाती है आपके डिस्क्वालीफाइड होने की। जी हाँ दोस्तों, अब आप बाद में बोलते हैं कि सर मैंने तो सब कुछ किया है, मैंने रोटी भी अच्छी बनाई है, मैंने ये भी किया है, मैंने वो भी किया है, वगैरह वगैरह, आपने सब कुछ अच्छा किया है, लेकिन आपने अनुशासन का परिचय नहीं दिया। क्योंकि वहाँ पर वही बंदा सिलेक्ट होता है जो हर एक चीज़ में फिट हो, मतलब कि अनुशासन भी उसके अंदर होना अनिवार्य है। तो दोस्तों ध्यान रखना, यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैंने आपको बात बताई, जो कि मुझे अभी तक इतने कैंडिडेट से बात करने के बाद दो चार लोगों ने ऐसा बोला कि सर वहाँ पर अनुशासन बनाए रखना भी बेहद महत्वपूर्ण है। और दोस्तों होगा भी क्यों नहीं, वहाँ पर ऑफिसर्स आपको सलाह भी देते हैं। मैं गया था, मेरे टाइम भी बताया था कि आप लोगों को अनुशासन बनाए रखना है, कुछ ऐसी एक्टिविटी नहीं करना ताकि आप उनकी नज़र में चढ़ जाएं और वो आपको रिजेक्ट कर दें। तो ये तो हुआ पहला मिस्टेक। अब चलिए हम चलते हैं सेकंड मिस्टेक के ऊपर जो आपसे अनजाने में हो जाती है। तो डियर फ्रेंड, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं नेक्स्ट स्लाइड में और आपकी सेकंड मिस्टेक के अंतर्गत आता है आपका हेयर कटिंग। जी हाँ दोस्तों, इतने बच्चों से बात करने के बाद और मेरे स्वयं के अनुभव के आधार पर यह बात सामने निकल के आती है कि कुछ बच्चे अपने लुक या फिर अपने हेयर स्टाइल के चलते वहाँ पर बाल कटा कर नहीं जाते। जी हाँ दोस्तों, वह अपने लुक को मेंटेन रखने के लिए बोलते हैं कि हाँ इससे कुछ नहीं होगा, हमको तो खाना बना के दिखाना है बस, या फिर जो उनको ट्रेड है, जो उनका वर्क है वो दिखाना है, इससे क्या होगा, ये चीज़ें नहीं देखेंगे। तो डियर फ्रेंड्स, आपको बता दें आप सावधान हो जाएं और अच्छे से सुन लें, चूँकि यह एक tradesman का वर्क है, आप लोगों की हर एक चीज़ वहाँ पर देखी जाएगी। आप बड़े बाल करके बिल्कुल ना जाएं, यदि हैं भी तो उनको छोटी छोटी कटिंग करवा लें, ये नहीं कि बिल्कुल छोटी जीरो कटिंग, बट हाँ ऐसी करा लें ताकि उनको देखने में ऐसा ना लगे कि इसके बाल खाने में गिर गए होंगे। चूँकि मेरी बात हुई अभी जितने कैंडिडेट से, उन सब ने मेरे से बोला कि सर जितने भी कैंडिडेट सिलेक्टेड हुए थे, हमने देखा खुद अपनी आँख से कि 99% स्टूडेंट बिल्कुल छोटे-छोटे बाल कराए हुए थे और किसी-किसी स्टूडेंट से ऐसा भी बोला गया कि तेरा बाल इस रोटी के अंदर गिर गया होगा। जिसके बाल बड़े हैं उससे यह बोला गया कि तेरा बाल इस रोटी के अंदर गिर गया होगा, तूने ज़रूर इस खाने में बाल गिराया है। जिसके बाल बड़े थे, ऐसी बात उनसे बोली गई। तो डियर फ्रेंड्स, आप इस बात से अनुमान लगा सकते हैं कि बड़े बाल करने वाले का सिलेक्शन भी नहीं होगा। किसमें? आपके ट्रेड टेस्ट में, वाटर कैरियर। जी हाँ दोस्तों, खासकर वाटर कैरियर जो खाना बनाने जाता है उसके हेयर बिल्कुल छोटे-छोटे होना चाहिए, बड़े नहीं होना चाहिए। आप लुक देख सकते हैं आरपीएफ कैंडिडेट का। जी हाँ दोस्तों, आप आरपीएफ ऑफिसर्स को देखिए, उसका लुक कैसा लगता है। सेम उतने ही बाल रखें या फिर थोड़े और बड़े, बट इतने बड़े-बड़े बाल करके बिल्कुल ना जाएं, क्योंकि कुछ-कुछ बच्चे होते हैं जो जिद्दी प्रवृत्ति की, नहीं कुछ नहीं होगा, खाना ही तो बनाना है, बाल थोड़ा ना देखना है, ऐसे लोग वहाँ पर सिलेक्ट नहीं हो रहे। चलिए, तो आई थिंक आपको यह मिस्टेक भी समझ में आ गई होगी। अब हम चलते हैं नंबर थ्री मिस्टेक पर। तो डियर फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं नेक्स्ट स्लाइड में और आपकी तीसरी मिस्टेक है क्या? बड़ी दाढ़ी। जी हाँ दोस्तों, इतने कैंडिडेट से बात करने के बाद उनके अनुभव के आधार पर और मेरे अपने स्वयं के अनुभव के आधार पर यह मिस्टेक सामने निकल के आती है कि डियर फ्रेंड, जिन कैंडिडेट की दाढ़ी बड़ी हुई है उन लोगों का सिलेक्शन भी नहीं हो रहा। मतलब कि यह भी एक एक प्रकार की मिस्टेक वहाँ पर मानी जा रही है। दोस्तों, बहुत से कैंडिडेट ने बोला कि सर मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, सब कुछ क्लियर किया है, मेरी रोटी फूली, सब कुछ हुआ, उसके बावजूद भी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। फिर उन लोगों ने अपने आप में मिस्टेक ढूंढी कि आखिर मैंने क्या मिस्टेक की है। तो डियर फ्रेंड्स, किसी किसी का कॉल ऐसा भी आया, सर मेरी दाढ़ी बड़ी हुई थी जिसकी वजह से भी मेरा सिलेक्शन रुक सकता है। हालांकि वहाँ पर बोला नहीं गया, लेकिन उसने अपने आप में एनालिसिस करके यह बात बोली। तो डियर फ्रेंड्स, है भी, क्योंकि डियर फ्रेंड्स जिन लोगों का सिलेक्शन हो रहा है मैक्सिमम 99% लोगों की दाढ़ी बिल्कुल साफ एंड क्लीन है। और आजकल इस चीज़ का क्रेज चल रहा है कि सौ लोगों में से 80 या 60 लोगों की दाढ़ी बड़ी हुई होती है, वो अपने लुक को मेंटेन रखने के लिए इस चीज़ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पसंद नहीं करते। तो डियर फ्रेंड्स, यदि आपको ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई करना है और उनकी नज़र में अच्छा बनना है तो आप लोगों को अपनी शेविंग करा कर जानी होगी, मतलब कि जीरो, बिल्कुल सपा चट होगी। इसलिए डियर फ्रेंड्स आपको बता दें, आप इतना काम करके अवश्य जाएं ताकि आपसे वहाँ पर किसी भी प्रकार की मिस्टेक ना हो और आपको ऐसा फील ना हो कि मेरी यह मिस्टेक रह गई, इसी वजह से मेरा सिलेक्शन रुक गया किसमें, RPF ancillary tradesman में। और हाँ दोस्तों, आप वहाँ पे जाएंगे तो आप हर एक ऑफिसर्स को बड़े ध्यान से देख लेना, यदि किसी ऑफिसर्स की आपको दाढ़ी बड़ी मिल जाए। हाँ एक बात है कि मूछ ज़रूर बड़ी मिल सकती है, क्योंकि मूछ से कोई लेना देना नहीं रहता। किसी किसी के नियम होते हैं कि वो मूछ साफ नहीं करवाते। बाय डियर फ्रेंड्स, दाढ़ी वहाँ पर आपको किसी भी ऑफिसर्स की बड़ी नहीं देखने को मिलेगी, हर किसी की दाढ़ी बिल्कुल साफ एंड क्लीन रहेगी। तो दोस्तों आप इस चीज़ का भी विशेष ध्यान दें ताकि आप उनकी नज़र में ना चढ़ सकें। चलिए अब हम बढ़ते हैं मिस्टेक थ्री के ऊपर। तो डियर फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं नेक्स्ट स्लाइड में और आपकी चौथी मिस्टेक क्या है दोस्तों, जो कि सबसे ज़्यादा हो जाती है लोगों से। जी हाँ फ्रेंड्स, इस चीज़ का विशेष ध्यान दें, आपकी चौथी मिस्टेक है बड़े हुए नाखून। जी दोस्तों, यह बहुत ही आप से बड़ी मिस्टेक हो जाएगी डियर फ्रेंड्स कि यदि आपके नाखून बड़े हैं, क्योंकि डियर फ्रेंड्स जिन लोगों के नाखून बड़े हैं उनको तो वहाँ से डायरेक्ट ही अलग कर देते हैं। इसका मतलब यदि आपके नाखून बड़े हैं तो आपको साफ सफाई का जरा सा भी अंदाज़ा नहीं, वह ऐसा सोच लेते हैं। और हैवी डियर फ्रेंड्स, यदि आप खाना बनाने जा रहे हैं तो आपके नाखून नेल बिल्कुल छोटे छोटे या बिल्कुल साफ ही होना चाहिए। छोटे से मतलब कि आपके नाखून बड़े होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि इसके अंदर गंदगी फंस जाती है और आप जब खाना बनाते हैं तो उसके अंदर वो मिक्स हो जाती है, वायरस, बैक्टीरिया, कीटाणु सब कुछ। इसलिए वहाँ पर आपको यह तो बहुत बड़ी गलती हो जाएगी यदि आपके नाखून बड़े हैं तो डायरेक्ट समझिए कि आपको वहाँ से डिस्क्वालीफाइड कर दिया जाएगा। दोस्तों यदि बात करें आपके नाखून बड़े होने वाली मिस्टेक, तो यह आपके हेयर एंड दाढ़ी इन सबसे भी ज़्यादा बढ़ के यही मिस्टेक है आपके नाखून का बड़ा होना। इसलिए आप इस चीज़ की भी सावधानी रखें। और मेरी बात हुई है जिन कैंडिडेट से, उन सभी ने मेरे को भी बोला कि सर नाखून तो बिल्कुल भी बड़े नहीं होने चाहिए, क्योंकि जिन जिन लोगों के नाखून बड़े हैं उन लोगों को तो डायरेक्ट ही अलग कर देते हैं, वो वहाँ पर खड़ा करते हैं। जब आप रोटी परोसते हैं तो ऐसा करने को भी बोल देते हैं कि हाथ ऐसे करके दिखाइए। यदि आपके नाखून बड़े हैं तो बोल देते हैं कि आपने आधी सी गंदगी तो इसी रोटी के अंदर रख दी है। ऐसे दो तीन कैंडिडेट ने मेरी बात करके बताया। और हाँ जी डियर फ्रेंड्स, रियल है, सच में आप लोगों के नाखून बड़े नहीं होना चाहिए, नहीं तो यह भी एक अनजाने में बहुत बड़ी गलती हो जाएगी, क्योंकि उस समय ना तो आपको वहाँ पर ब्लेड मिलेगी ना कुछ काटने के लिए नाखून मिलेगा, पता चलेगा कि हाँ आप काटना चाह रहे हैं लेकिन काट नहीं पा रहे। इसलिए डियर फ्रेंड्स आप लोगों को पहले मैंने यहाँ पर यह जानकारी दे दी। हालांकि डियर फ्रेंड्स यह एक समझदार व्यक्ति अपने आप ही सब कार्य कर लेता है, डेली रूटीन का काम है। आप लोग नाखून बड़े ना रखें, आपके बाल भी ज़्यादा बड़े नहीं होना चाहिए और सेविंग भी आप समय समय पर करते रहें। लेकिन आप लोग ट्रेड टेस्ट देने जा रहे हैं तो यहाँ पर मेरा काम है आपको अलर्ट करना, ताकि आप वो मिस्टेक ना कर सकें जो आपके लिए फेल कर दे। तो चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट मिस्टेक पर, जो कि है नंबर फाइव। तो डियर फ्रेंड्स जैसे कि आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं नेक्स्ट स्लाइड में और आपकी मिस्टेक नंबर फाइव है आपके कपड़े। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो आज के ज़माने में है नामुमकिन है कि कोई गंदे कपड़े पहन के जाए, लेकिन डियर फ्रेंड्स होता क्या है, आपको दूर सेंटर मिला है तो आप एक दो दिन जाने में लगा देते हैं और हो सकता है आप कपड़े रख कर न ले जाएं तो वो कपड़े आपके गंदे हो जाएं डियर फ्रेंड्स, फिर आपकी बेबसी और मजबूरी हो जाएगी कि उन्हीं कपड़ों को आप पहनें। तो दोस्तों हो सकता है वो कपड़े गंदे ही आपको पहनने पड़े और आप वहाँ पे बनाएंगे और उनको दिखाएंगे खाना, तो वो आपका हुलिया ही देख के बोल देंगे, यानी बोलेंगे तो कुछ नहीं, क्योंकि वो अपने अनुसार डिसाइड करते हैं किसको सिलेक्ट करना है किसको नहीं करेंगे। लेकिन आपसे अच्छा जो वहाँ पर रहेगा वो उसको प्रायोरिटी दे देंगे। आपका वहाँ पर गंदे कपड़े वो देखेंगे, थोड़े बहुत जैसे भी हो जाए तो वहाँ पर आपकी संभावना कम हो जाएगी। हालांकि यह एक बिग मिस्टेक नहीं है, लेकिन जहाँ तक हो सके आप एक कुक के लुक में जाएं। जी हाँ डियर फ्रेंड्स, कहने का मतलब ऐसा है कि जैसा कुक रहता है ना, बिल्कुल सिंपल सादे कपड़े, ज़्यादा ऐसे डिजाइनर कपड़े नहीं होना चाहिए, जैसा ना लगे कि कोई फैशनेबल है, ऐसा कुछ उनको महसूस ना हो। कुक का लुक रहे बिल्कुल सिंपल सादे कपड़े और स्वच्छ, ताकि आप ऐसा लगे कि हाँ एक कुक है। हाँ ना फ्रेंड, इसके लिए डियर फ्रेंड्स आप यदि दूर सेंटर मिला है तो एक जोड़ी कपड़े साथ में रख कर ले जाएं और हो सके तो कुक वाली ड्रेस वो ऊपर पहनते हैं खाना बनाते वक्त वो रख लें, क्योंकि वहाँ पर बहुत से कैंडिडेट देखने को आए हैं कुक वाली ड्रेस में जाते हैं तो उनको वहाँ पर प्रायोरिटी दी जाती है। प्रायोरिटी से मतलब यदि उनसे कोई बैड कपड़े पहने हुए तो उसको सिलेक्ट ना करके उसको सिलेक्ट करने में वो ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं। लेकिन दोस्तों इसको बिग मिस्टेक नहीं मानेंगे, फिर भी आप लोग इतना कर सकें तो आपकी संभावना और बढ़ जाएगी वहाँ पर सिलेक्ट होने की। हाँ तो डियर फ्रेंड्स, यह थी वो मिस्टेक जो आप अनजाने में कर देते हैं, जान के कोई नहीं करता, अनजाने में हो जाती है। अब किसी किसी को याद ही नहीं रहता कि हाँ यार नल भी साफ करके जाना है वगैरह वगैरह। तो डियर फ्रेंड्स इन सब बातों का आप विशेष ध्यान रखें ताकि आपके सिलेक्शन की संभावना और से और बढ़ जाए। जी हाँ दोस्तों, आप सबको पीछे छोड़ दें, ना कि आपको कोई पीछे छोड़े। इसलिए मैंने आपको यहाँ पर हर एक वो बात बताई है जो आपके सिलेक्शन में बाधा बन सकती है, मतलब कि आपका सिलेक्शन रोक सकती है। तो डियर फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे जिस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा कि आप कौन सा जब जो मेन्यू बना रहे हो तो उसमें आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, सतर्कता बरतनी चाहिए ताकि आप अपना सिलेक्शन डन कर सकें। तब तक के लिए यदि वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़रूर लाइक करें। और दोस्तों लाइक करने में आप लोग कंजूसी क्यों करते हैं? मैं आपके लिए इतना कुछ करता हूं तो क्या आप एक बटन भी प्रेस नहीं कर सकते? यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें ताकि हर एक आपके मित्र की हेल्प हो सके। तब तक के लिए यदि कोई कमेंट्स हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स छोड़ते जाएं। Okay, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।